ओम शान्ती बारा नुवंबर 2020 के बाबा के साकार महावाग्य आज के मुरली के आठ मुख्य पॉइंट्स पहला पॉइंट विश्व खिवय या बाबा कहते ये है संगम युग जिसको क्रॉस करना है खारी चैनल है ना ये है मीठे मीठे अमरित की चैनल वह है विश्व की अभी तुम विश्व के सागर से क्षीर सागर में जाते हो दूसरा पॉइंट रूहों के बाबा समझाते हैं अब तुमको यथार्थ रीती बाब का परिचे देना है तुमको भी बाब ने दिया है तब तो समझाते हो और तो कोई बेहत के बाब को जानना सके तुम भी संगम पर ही जानते हो मनुष्य मात्र देवता हो वाशूद्र हो पुन्य आत्मा हो पाप आत्मा हो कोई भी नहीं जानते सिर्फ तुम ब्राह्मन जो संगम युग पर हो तुम ही जान रहे हो तो तुम बच्चों को कितनी खुशी होनी चाहिए सुप्रीम टीचर श्रीमत देते हैं विवेक कहता है जबकि गौडली पढ़ाई है तो उसमें एक दिन भी मिस नहीं करना चाहिए और टीचर के आने के बाद लेट भी नहीं पहुंचना चाहिए टीचर के बाद आना ये भी एक इंसल्ट है स्कूल में भी पिछाडी में आते हैं तो उनको टीचर बाहर में खड़ा कर देते हैं बाबा अपने छोटे पन का मिसाल भी बताते हैं हमारा टीचर तो बहुत सक्त था अंदर आने भी नहीं देता था यहां तो बहुत हैं जो देरी से आते हैं चौथा पॉइंट रूहों के बाबा बोले आत्मा ही एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है फिर पाट बजाती है मनुश्य फिर आत्मा के बदले अपने को शरीर समझ लेते हैं मैं आत्मा हूँ यह भूल जाते हैं मैं कभी भूलता नहीं हो तुम आत्माई सभी हो साली ग्राम मैं हूँ परम पिता माना परम आत्मा उनके उपर कोई दूसरा नाम नहीं है उस परम आत्मा का नाम है शिव हो तुम भी ऐसे ही आत्मा प्रंतु तुम सब साली ग्राम हो पांच्वाँ पॉइंट सर्व शक्तिवान बाबा का डारेक्शन है सारी दुनिया की अब तुम हड्डिया नर्म करते जाते हो तुम्हारे योग में ताकत कितनी जबरदस्थ है बाप कहते हैं तुम्हारे में ताकत बहुत है भोजन तुम योग में रहकर बनाओ खिलाओ तो बुद्धी इस तरफ खींचेंगी चटा पॉइंट स्वीटेस्ट बाबा कहते तुम बच्चों को सदैव खुश हरशित मुख रहना चाहिए तुम बहुत स्वीट चिल्डरन हो बाप पांच हजार वर्ष बाद उन्ही बच्चों से आकर मिलते हैं तो जरूर खुशी होगी न हम फिर से आए हैं बच्चों से मिलने सात्वा पॉइंट अव्यत बाप दादा बोले जैसे ब्रम्हा द्वारा स्थापना की वृधी हुई वैसे अभी आपके सुक्ष्म शरीरों द्वारा शिवशक्ती के कंबाइंड रूप के साक्षतकार द्वारा साक्षतकार और संदेश मिलने का कार्य होना है लेकिन इस सेवा के लिए कर्म करते भी किसी भी कर्म बंधन से मुक्त सदा डबल लाइट रूप में रहो आठ्मा पॉइंट मीठे मीठे बाबा इशारा देते हैं मान के त्याग में सर्व के माननिय बनने का भाग्य समाया हुआ है ओम शान्ती अब सुनते हैं मुरली विस्तार सहित मीठे बच्चे बाप जो पढ़ाते हैं उसे अच्छी रीती पढ़ो तो 21 जन्मों के लिए सोर्स ओफ इंकम हो जाएगी सदा सुखी बन जाएंगे प्रश्न तुम बच्चों के अतिंदर ये सुख का गायन क्यों है उत्तर क्यूंकि तुम बच्चे ही इस समय बाप को जानते हो तुमने ही बाप द्वारा स्रिष्टी के आदी मध्य अंत को जाना है तुम अभी संगम पर बेहद में खड़े हो जानते हो अभी हम इस खारी चैनल से अमरित के मीठे चैनल में जा रहे हैं हमें स्वयम भगवान पढ़ा रहे हैं ऐसी खुशी ब्राह्मनों को ही रहती है इसलिए अतिंदरिय सुख तुम्हारा ही गाया हुआ है ओम शानती रुखानी बेहद का बाप रुखानी बेहद के बच्चों प्रती समझा रहे हैं यानि अपनी मत दे रहे हैं ये तो जरूर समझते हो कि हम जीव आत्माई हैं प्रन्तु निश्चे तो अपने को आत्मा करना है न ये कोई हम नया स्कूल नहीं पढ़ते हैं हर पांच हजार वर्ष के बाद पढ़ते आते हैं बाबा पूछते हैं न आगे कभी पढ़ने आए हो तो सब कहते हैं हम हर पांच हजार वर्ष बाद पुरुशोतम संगम युगे बाबा के पास आते हैं ये तो याद होगा न कि ये भी भूल जाते हो स्टूडेंट को स्कूल तो जरूर याद आएगा ना एम आबजेक्ट तो एक ही है जो भी बच्चे बनते हैं फिर दो दिन का बच्चा हो या पुराना हो प्रन्तु एम आबजेक्ट एक है कोई को भी घाटा नहीं हो सकता पढ़ाई में इनकम है वे भी ग्रन्त बैट पढ़कर सुनाते हैं तो कमाई होती है जट शरीर निर्वाह निकल आएगा साधू बना एक दो शास्त्र बैट सुनाया इनकम हो जाएगी अभी ये सब सोर्स ओफ इनकम है हर एक बात में इनकम चाहिए न पैसे हैं तो कहां भी घूम फिर आओ तुम बच्चे जानते हो बाबा हम को बहुत अच्छी पढ़ाई पढ़ाते हैं जिससे 21 जन्मों की इनकम मिलती है ये इनकम ऐसी है जो हम सदा सुखी बन जाएगे कभी बीमार नहीं होंगे सदा अमर रहेंगे ये निश्चे करना होता है ऐसे ऐसे निश्चे रखने से तुमको हुलास आएगा नहीं तो कोई न कोई बात में घुटका आता रहेगा अंदर में सिम्रन करना चाहिए हम बेहद के बाप से पढ़ रहे हैं भगवान वाच ये तो गीता है गीता का भी युग आता है ना सिर्फ भूल गए है ये है पांचवा युग ये संगम बहुत छोटा है वास्तव में चोथाई भी नहीं कहेंगे परसेंटेज लगा सकते हैं सो भी आगे चल बाप बतलाते रहेंगे कुछ तो बाप के बतलाने की भी नूद है ना तुम सभी आत्मों में पाट की नूद है जो रिपीट हो रही है तुम जो सीखते हो वे भी रिपीटेशन है ना रिपीटेशन के राज का तुम बच्चों को मालुम हुआ है कदम कदम पर पाट बदलता जा रहा है एक सेकेंड न मिले दूसरे से, जू मिसल टिक टिक चलती रहती है, टिक हुई सेकेंड पास हुआ, अभी तुम बेहद में खड़े हो, दूसरा कोई भी मनुश्य मात्र बेहद में नहीं खड़ा है, कोई को भी बेहद की अर्थात आदी मध्य अंध की नौलेच नहीं है, अभ संगम यूग, जिसको क्रॉस करना है, खारी चैनल है न, ये है मीठे मीठे अमरित की चैनल, वै है विश्की, अभी तुम विश्के सागर से क्षीर सागर में जाते हो, ये है बेहद की बात, दुनिया में इन बातों का कुछ भी पता नहीं है, नई बात है न, ये भी तुम जानते हो, भगवान किसको कहा जाता है, वे क्या पार्ट बजाते हैं, टॉपिक में भी बताते हो, आओ तो, परंपिता परमात्मा की बाईउग्रोफी तुमको समझाएं, ये उन तो बच्चे बाप की बाईउग्रोफी सुनाते हैं, कौमन है, ये तो फिर बापों का तुमको भी बाप ने दिया है, तब तो समझाते हो, और तो कोई बेहत के बाप को जानना सके, तुम भी संगम पर ही जानते हो, मनुश्य मात्र देवता हो, वाशूद्र हो, पुन्यात्मा हो, पापात्मा हो, कोई भी नहीं जानते, सिर्फ तुम ब्रामन जो संगम युक पर ह तुम ही जान रहे हो, तो तुम बच्चों को कितनी खुशी होनी चाहिए, तब तो गायन भी है, अतिंद्रिय सुख पूछना हो, तो गोप गोपियों से पूछो, बाबा बाप भी है, तीचर सत्गुरु भी है, सुप्रीम अक्षर तो जरूर डालना है, कभी कभी बच्चे भूल जाते हैं, ये सब बातें बच्चों की बुद्धी में रहनी चाहिए, शिबाबा की महिमा में ये अक्षर जरूर डालने है, सिवाए तुम्हारे और तो कोई जानते ही नहीं, तुम समझा सकते हो, तो गोया तुम्हारी विजय हुई ना, तुम जानते हो, बेहत का ब बाला है, फिर भी ऐसे बाप को भूल जाते हो, माया कितनी समर्थ है, ईश्वर को तो समर्थ कहते हैं, प्रन्तु माया भी कम नहीं है, तुम बच्चे अभी एक्यूरेट जानते हो, इनका तो नाम ही रखा है, रावन रामराज और रावनराज, इस पर भी एक्यूरेट समझाना चाहिए, रामराज है तो जरूर रावनराज भी है, सदैव रामराज तो हो ना सके, रामराज, श्री कृष्ण का राज, कौन स्थापन करते हैं, ये बेहत का बाप बैट समझाते हैं, तुमको भारत खंड की भी बहुत महिमा करनी चाहिए, भारत सच खंड था, कितनी महिमा थी, बनाने वाला बाप ही है, तुम्हारा बाप के साथ कितना लव है, एम औबजेक्ट बुद्धी में है, ये भी जानते हो, हम स्टूडेंट को अपनी पढ़ाई का नशा होना चाहिए, कैरेक्टर का भी खया होना चाहिए, विवेक कहता है, जबकि गौडली पढ़ाई है, तो उसमें एक दिन भी मिस नहीं करना चाहिए, और टीचर के आने के बाद लेट भी नहीं पहुंचना चाहिए, टीचर के बाद आना ये भी एक इंसल्ट है, स्कूल में भी पिछाडी में आते हैं, तो उनको टीचर बाहर में खड़ा कर देते हैं, बाबा अपनी छोटेपन का मिसाल भी बताते हैं, हमारा टीचर तो बहुत सक्त था, अंदर आने भी नहीं देता था, यहां तो बहुत हैं जो देरी से आते हैं, सर्विस करने वाला सपूत बच्चा जरूर बाप को प्यारा लगता है अभी तुम समझते हो, आदी सनातन, देवी देवता धर्म तो यह था ना, इनका धर्म कब स्थापन हुआ, जरा भी किसकी बुद्धी में नहीं है, तुम्हारी बुद्धी से भी घड़ी घड़ी खिसक जाता है, तुम अभी देवी देवता बनने के लिए कर रहे हो, कौन पढ़ा रहे हैं, खुद परम पिता परमात्मा, तुम समझते हो हमारा ये ब्रहमन कुल है, डेनेस्टी नहीं होती है, ये है सर्वोत्तम ब्रहमन कुल, बाप भी सर्वत्तम है ना, उंच ते उंच है, तो सरूर उनकी आमदनी भी उंची होगी, उनको ही श् श्रेष्ट बनाते हैं. तुम बच्चे ही जानते हो कि हमको श्रेष्ट बनाने वाला कौN है. और कुछ भी नहीं समझते. तुम कहेंगे हमारा बाप, बाप भी है, टीचर भी है, सतगुरु भी है, पढ़ा रहे हैं. हम आतमाए हैं. हम आतमाओं को बाप ने सम।रिती तुम हमारी संतान हो, प्रदर्फुड है ना, बाप को याद भी करते हैं, समझते हैं, वे निराकारी बाप है, तो जरूर आत्मा को भी निराकार ही कहेंगे, आत्मा ही एक शरीर छोड़, दूसरा लेती है, फिर पाट बजाती है, मनुश्य फिर आत्मा के बदले, अपने को शरीर समझ लेते हैं, मैं आत्मा हूँ, ये भूल जाते हैं, मैं कभी भूलता नहीं हो, तुम आत्मा है सभी हो साली ग्राम, मैं हूँ परम पिताव माना, परम आत्मा, उनके उपर कोई दूसरा नाम नहीं है, उस परम आत्मा का नाम है शिव, हो तुम भी ऐसे ही आत्मा, प्रंतु तुम सब साली ग्राम हो, शिव के मंदिर में जाते हो, वहां भी साली ग्राम बहुत रखते हैं, शिव की पूजा करते हैं, तो साली ग्राम की भी साथ में करते हैं न, तब बाबा ने समझाया था कि तुम्हारी आत्मा और शरीर दोनों की पूजा होती है, हमारी तो सिर्फ आत्मा की ही होती है, शरीर है नहीं, तुम कितना उंच बनते हो, बाबा को तो खुशी होती है न, बाप गरीब होता है, बच्चे पढ़कर कितना चढ़ जाते हैं, क्या से क्या बन जाते हैं बाप भी जानते हैं तुम कितने उंच थे अब कितने ओर्फन बन गए हो बाप को ही नहीं जानते अभी तुम बाप के बने हो तो सारे विश्व के मालिक बन जाते हो बाप कहते हैं मुझे कहते ही हो Heavenly Godfather ये भी तुम जानते हो अभी स्वर्ग की स्थापना हो रही है वहां क्या क्या होगा ये सिवाय तुम्हारे और कोई की बुद्धी में नहीं है तुम्हारी बुद्धी में है कि हम विश्व के मालिक थे अब बन रहे हैं प्रजा भी ऐसे कह रहेगी ना कि हम मालिक हैं ये बातें तुम बच्चों की ही बुद्धी में हैं तो खुशी रहनी चाहिए ना ये बातें सुनकर फिर दूसरों को भी सुनानी है इसलिए सेंटर वो म्यूजियम खोलते रहते हैं जो कल्प पहले हुआ था वही होता रहेगा म्यूजियम सेंटर्स आदी के लिए तुमको बहुत ओफर करेंगे फिर बहुत निकल पड़ेंगे सबकी हड़िया नर्म होती जाती हैं सारी दुनिया की अब तुम हड़िया नर्म करते जाते हो तुम्हारे योग में ताकत कितनी जबरदस्ट है बाप कहते हैं तुम्हारे में ताकत बहुत है भोजन तुम योग में रहकर बनाओ खिलाओ तो बुद्धी इस तरफ खींचेगी भक्ती मार्ग में तो गुरुओं का जूठा भी खाते हैं तुम बच्चे समझते हो भक्ती मार्ग का विस्तार तो बहुत है उनका वर्नन नहीं कर सकते ये बीज वै ज गिनती करो तो कर नहीं सकेंगे अथा पत्ते होते हैं बीज में तो पत्ते की निशानी दिखाई नहीं पड़ती है वंडर है ना इनको भी कुद्रत कहेंगे जीव जनतू कितने वंडरफुल हैं अनेक प्रकार के कीड़े हैं कैसे पैदा होते हैं बहुत वंडरफुल ड्रा इसको कहा ही जाता है नेचर, ये भी बना बनाया खेल है, सत्युक में क्या क्या देखेंगे, वह भी नई चीजें ही होंगी, everything new होता है, मोर के लिए तो बाबा ने समझाया है, उनको भारत का नेशनल बर्ड कहते हैं, क्यूंकि श्री कृष्ण के मुकट में मोर का पंक दिखा मोर और डेल खुबसूरत भी होते हैं, गर्भ भी आंसू से होता है, इसलिए नेशनल बर्ड कहते हैं, ऐसे खुबसूरत पक्षी विलायत की तरफ भी होते हैं, अब तुम बच्चों को सारे स्रिष्टी के आदी मध्य अंत का राज समझाया है, जो और कोई नहीं जानते, बोलो, हम आपको परमपिता परमात्मा की बायोग्रोफी बताते हैं, रचता है, तो जरूर उनकी रचना भी होगी, उनकी हिस्ट्री जोग्रफी हम जानते हैं, उंच ते उंच बेहत के बाप का क्या पाठ है, ये हम जानते हैं, दुनिया तो कुछ भी नहीं जानती, ये ब कैसे कैसे भगाते रहते हैं, तुम बच्चों को इस विकारी दुनिया से तो नफरत होनी चाहिए, ये चीची दुनिया चीची शरीर है, हमको तो अब बाप को याद कर अपनी आत्मा को पवित्र बनाना है, हम सतो प्रधान थे, सुखी थे, अभी तमो प्रधान बने हैं, तो दुखी हैं, फिर सतो प्रधान बनना है, तुम चाहते हो हम पतित से पावन बने, भलगाते भी हैं, पतित पावन प्रन्तु नफरत कुछ भी नहीं आती, तुम बच्चे समझते हो ये चीची दुनिया है, नई दुनिया में हमको शरीर भी गुल-गुल मिलेगा, अभी हम अमरपुरी के मालिक बन रहे हैं, तुम बच्चों को सदैव खुश, हर्शित मुख रहना चाहिए, तुम अभी स्वीट चिल्डरन हो, बाप, पांच हजार उन्ही बच्चों से आकर मिलते हैं, तो जरूर खुशी होगी ना, हम फिर से आए हैं, बच्चों से मिलने, अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रती, मात पिता, बाप दादा का, याद, प्यार, और गोड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते, हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद, प्यार, गोड मॉर्निंग और नमस्ते, धारना के लिए मुख्य सार, पहली पॉइंट, हम गोडली स्टूडेंट हैं, इसलिए पढ़ाई का नशा भी रहे, तो अपने कैरेक्टर्स पर भी ध्यान हो, ए एक दिन भी पढ़ाई मिस नहीं करनी है, देर से क्लास में आकर टीचर की इंसर्ट नहीं करना है, दूसरा पॉइंट, इस विकारी चीची दुनिया से नफरत रखनी है, बाप की याद से अपनी आत्मा को पवित्र सतो प्रधान बनाने का पुरुशार्थ करना है, सदैव खुश हर्शित मुख रहना है, वर्दान, अंतवाहक शरीर द्वारा सेवा करने वाले कर्म बंधन मुख डबल लाइट भव, सपष्टिकरन, जैसे स्थोल शरीर द्वारा साकारी इश्वरी सेवा में बिजी रहते हो, ऐसे अपने आकारी शरीर द्वारा अंतवाहक सेवा साथ साथ करनी है, जैसे ब्रह्मा द्वारा स्थापना की वृधी हुई, वैसे अभी आपके सुक्ष्म शरीरों द्वारा, शिव शक्ती के कंबाइंड रूप के साक्षातकार द्वारा, साक्षातकार और संदेश मिलने का कार्य होना है, लेकिन इस सेवा के लिए कर्म करते भी किसी भी कर्म बंधन से मुक्त सदा डबल लाइट रूप में रखो, स्लोगन मान के त्याग में सर्व के माननिय बनने का भाग्य समाया हुआ है, ओम शांती झाल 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 झाल